हमारे शरीर में नसों का एक अहम रोल होता है। हमारा पूरा शरीर जो होता है वो नसों पे ही टिका रहता है। अगर हमारी नसें बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है तो हमारे शरीर में किसी तरीके से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, जैसे कि हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, डाइजेशन रिलेटेड प्रॉब्लम्स, या फिर आपको लंग्स वगैरह सांस लेने में दिक्कत जैसी प्रॉब्लम नहीं होगी। ब्लड सर्कुलेशन के लिए भी नसों का ही प्रॉब्लम होना बहुत ज़्यादा दिक्कत कर जाता है। जब नसें दब जाती हैं तो आपको कई प्रकार के सिम्टम्स दिखने शुरू हो जाते हैं, जैसे कि नसों में दर्द होना, तनाव होना, चुभन होना, हाथ पैरों में झुनझुनी होना या चींटी चलने जैसे महसूस आपको देखने को मिल सकती है। साथ ही साथ मांसपेशियों में कमजोरी, थकावट, पीठ में दर्द होना, चक्कर आना, सिर दर्द होना, याददाश्त की कमजोरी एंड थकावट, डिप्रेस जैसी कंडीशन आपको हो सकती है। साथ ही साथ पैरों में भारीपन दिखना शुरू हो जाता है एंड आपकी नसें जो होती है बिल्कुल मकड़ी की तरह दिखनी शुरू हो जाती है, जिससे आप पता लगा सकते हो कि भैया आपकी नसें जो होगी वो कमज़ोरी दिखना शुरू हो जाते हैं। इसके कई सारे कारण होते हैं, बट आज के समय का जो कारण देखने को मिलता है वो आपकी लाइफ स्टाइल होता है। हर कोई काम करना चाहता है, but sitting job sitting job की वजह से ही आपकी जो ब्लड का सर्कुलेशन जो होता है प्रॉपरली नहीं हो पाता है, आपका मूवमेंट जो होता है आपकी बॉडी का मूवमेंट नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से आपको नसों की दिक्कत दिखनी शुरू हो जाती है या कहें तो नस दबनी स्टार्ट हो सकती है। और कारण होते हैं जैसे कि इन्फेक्शन होना, चोट लगना, स्ट्रोक की दिक्कत होना एंड लाइफ स्टाइल तो मैंने आपको बताया है, लाइफ स्टाइल मेनली होता है। डायबिटीज़ होना, गठिया की वजह से, ट्यूमर की वजह से एंड वहीं पर जैसे सर्वाइकल की दिक्कत भी नसों की वजह से ही देखने को मिल जाती है एंड साइटिका जैसे प्रॉब्लम देखने को शुरू हो जाती है एंड ब्लड सर्कुलेशन में आपको दिक्कतें आनी शुरू हो जाती है और कई बार आपको झटके भी महसूस होते हैं हाथ पैरों में, तो आप समझ सकते हैं कि भैया आपको नसों की दिक्कत जो होती है वो देखने को मिल सकती है। सर्वाइकल या मेडिसिन की वजह से भी आपको जो होता है नसों की प्रॉब्लम दिखनी शुरू हो जाती है। जब आपकी नसें कमज़ोर हो जाती है तो आपको साइटिका या सर्वाइकल ऐसी कुछ बीमारियाँ होनी शुरू हो सकती है। सो बेसिकली आज के इस वीडियो में आपको एक ऐसी गोली के बारे में बताऊंगा कि आपको 100 साल तक भी नसों की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, मात्र एक रुपये में आपकी नसों की प्रॉब्लम जो होगी हमेशा के लिए ठीक रहेगी। सो अंत तक वीडियो को देखते रहिएगा। मेरा नाम है अंकुश और आप देख रहे हैं medical jankari यूट्यूब चैनल। गोली लेने से पहले आपको अपनी डाइट पे भी फॉलोअप करना चाहिए। ग्रीन वेजिटेबल, सब्जियां, fish, dry fruit, oats and vitamin C वाले जो फूड होते हैं उनको ज़्यादा यूज़ करना चाहिए एंड ब्रोकलीज वगैरह हो गया एंड एक्सरसाइज वगैरह जो होती है अपनी बॉडी में ज़रूर करना चाहिए। अगर आपका सिटिंग जॉब है तो आपको एक्सरसाइज की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है। सो, बात करते हैं ये गोली आपको कौन सी लेनी चाहिए। ये आती है गाइस, इस प्रकार से गोली देखने को मिल जाती है। रेड कलर में चालीस रुपए के आपको तीस टैबलेट जो होती है वो मिल जाती है, जिसका नाम है न्यूरोबियोन फोर्ट। इसमें basically vitamin B complex with B two B twelve देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ जैसे थियामिन, रिबोफ्लाविन, पायरोडॉक्सिन एंड आपको मिल जाता है साइकोबालामिन, निको निकोटिनामाइड, कैल्शियम पैंथोनाइड, ऐसे इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो डाले जाते हैं जो आपकी नसों को स्ट्रॉन्ग रखते हैं, नसों की कमजोरी को दूर करने में मदद करते हैं, ब्लड का सर्कुलेशन जो होता है प्रॉपरली रखने में हेल्प करते हैं। जिन लोगों को सर्वाइकल का दिक्कत है, साइटिका का दिक्कत है या चक्कर वगैरह आते रहते हैं, उनके लिए वन ऑफ द बेस्ट होता है। या बार बार जिनको कमर दर्द वगैरह देखने को मिल सकती है तो उनके लिए ये गोली काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है। अब ज़रूरी नहीं कि आपको ये सिम्टम देखने को मिले उससे पहले ही आप इस गोली को यूज़ कर सकते हैं। अगर आप सिटिंग जॉब या आपको थकावट वगैरह बॉडी में बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है तो आप इस गोली का यूज़ कर सकते हैं। एक गोली सुबह, एक गोली शाम को खाना खाने के बाद आप इसका सेवन कर सकते हैं। रेगुलरली भी यूज़ कर सकते हैं, या आपको डाइजेशन वगैरह को भी अच्छा रखने में मददगार साबित देखने को मिल जाता है। सो आप इसको मेडिकल से परचेज़ कर सकते हैं या फिर मैंने बाई लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ से जाकर भी आप इसको ईजिली बाई कर सकते हो। लेकिन अगर आपकी लीवर की दिक्कत है, किडनी का प्रॉब्लम है, तो यूज़ करने से पहले डॉक्टर से परामर्श ज़रूर कर लीजिएगा। वैसे इसको डायबिटीज़, थायराइड की कंडीशन में भी यूज़ किया जाता है, क्योंकि डायबिटिक नेफ्रोपैथी, न्यूरोपैथी की वजह से आपको जैसे कि हाथ पैर में झुनझुनी होना या चींटी चलना या जैसे महसूस होता है, तो तलवों में जलन वगैरह सब कुछ इसी की वजह से आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो आप इस गोली का सेवन कर सकते हैं। सो कोई भी ये स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, ये वन ऑफ द एक बेस्ट टैबलेट है जो आपकी न्यूरो की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकता है। सो उम्मीद करूंगा आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा लाइक करें वीडियो को, शेयर करें वीडियो को, एंड चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। कुछ भी डाउट है, कुछ भी पूछना चाहते हैं, इंस्टाग्राम पर्सनल मैसेज आप कर सकते हैं या फिर कमेंट अपना छोड़ सकते हैं। सो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you for watching.